भाईव और भेनों, आज गुजरात को जो तीसरा उपहार मिला है, उचसे आस्ता और परेटन दोनों ही आपस में जुडे हुए हैं। गिर्नार परवत पर, मांबे भी विराज्ती हैं, गुरतनाक शिखर भी हैं, गुरुद तात्रे का शिखर भी हैं और जैन मंदीर भी हैं। यहां के हजारों सीधियां चड़कर जो सिखर पर पहुंचता है, वो अधबूत शक्ति और शांति का अनुभव करता है। अब यहां विश्वस्तरिय रोप्वे बनने से सबको सुविधा मिलेगी, सबको दर्शनों का आउसर मिलेगा। अभी तक मंदीर तक जाने में जो पाँच पाँच साथ साथ घंटों का समय जगता था, वो दुरी अब रोप्वे से साथ आठ मिनिट में ही तै हो जाएगी। रोप्वे की सबारी, एडवेंचर को भी बढ़ाएगी, उत्सुकता भी बढ़ाएगी। इस नई सुविधा के बाद यहां जादा से जादा सरद्धालू आएंगे, जादा परियटक आएंगे। साथियों, आज जिस रोप्वे की शुरुवात हुई हैं, वो गुजरात का चौथा रोप्वे हैं, बनास काठा में, मां अंबा के दर्शन के लिए, पावागड में, सत्पुडा में, तीन और रोप्वे पहले से काम कर रहे हैं। अगर गिनार रोप्वे में रोडे न अटकाए होते, तो यह इतने वर्षों तक अटका नहीं होता, लोगों को, टुरिस्टों को, इसका अलाब बहुत पहले ही मिलने लग गया होता। एक राष्ट्र के रूप में, हमें भी सोचना होगा, कि जब लोगों को इतनी बड़ी सुवीधा पहुचाने वाली व्यवस्ताओं का निर्मान, इतने लंबे समय तक अटका रहेगा, तो लोगों का कितना नुक्षान होता है, देश का कितना नुक्षान होता है। अब जब ये गिरनार रौप पे शुरू हो रहा है, तो मुझे खुशी है कि हाँ लोगों को तो सुवीधा मिलेगी ही, स्थानिये युवाओं को रोजकार के भी अधिक आउसर मिलेगी।